Hello dear student, welcome once again on our YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एक एमसीक्यू को हमको किस तरीके से सॉल्व करना चाहिए। देखिए, बीइंग ए स्टूडेंट आप लोग करते क्या हैं, एमसीक्यू देखा, आंसर देखा, टिक किया और चले गए, ठीक है। बाद में सिली मिस्टेक होता है तो गलती होता है। तो इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चन लेके आए हुए हैं, आगे हम देखेंगे। तो हम इसमें बताएंगे कि स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, मैचिंग वाले को, असर्शन रीजन वाले को। तो यहाँ पे हम आपको तरीका बताएंगे एक्चुअली में। तो आप देखिए बैकग्राउंड में देख सकते हैं हमारा कोर्स भी है, Botany जूलॉजी लाइफ साइंस का कोर्स चलता है और हमारे कोचिंग में से पढ़ के, हमारे ऐप से पढ़ के काफ़ी लोग सिलेक्ट होते हैं। इवन इलाहाबाद में CUET में रैंक वन भी आता है, तो आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में आ, मिल जाएगा आपको, ठीक है। वहाँ से डाउनलोड कर लेना, या आप प्ले स्टोर पे Botany the Burning Desire search करोगे तो दो ऐप आएगा आपको। वो वाला ऐप डाउनलोड करना है जो हमारा YouTube चैनल का लोगो है, ध्यान में रखना, समझे कि नहीं। तो चलो आओ आगे बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक कर देना, आपको बढ़िया लगेगा। तो आप देख सकते हैं काफ़ी रिव्यू भी बढ़िया लोगों का है। तो आओ सीधे हम क्वेश्चन पे चलें, ठीक है। आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिख रहा होगा। अब ऐसा क्वेश्चन आ गया, ऐसे क्वेश्चन को देख के जानते हो आपके दिमाग में क्या आता है, या तो आ रहा है या तो नहीं आ रहा है, और जल्दी जल्दी में आप सिली मिस्टेक कर देते हो, पहला मिलाया और देखते ही नहीं। तो देखो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सॉल्व करने का तरीका कैसे सॉल्व करेंगे इसे देखो ध्यान से, तरीका समझो। मुझे पता है कि आपको आता है, लेकिन तरीका देखो। जैसे देखो ये प्लांट एनाटॉमी का क्वेश्चन है, और प्लांट एनाटॉमी में जब आप टिश्यू सिस्टम पढ़ते हो तो वहां पे ये क्वेश्चन आता है। तो देखो ध्यान से, अब देखो प्रिकर्सर ऑफ एपिडर्मिस जो प्रोटेक्शन का काम करता है, और एपिडर्मिस का प्रिकर्सर देखो हमारा डर्मेटोजेन होता है। बात समझ में आया? यानी सी का पहला मैच हो रहा है। जब सी का पहला एकदम आप कंफर्म है तो आप इसको करिए कट, इसको करिए कट, सिंपल सी बात है। अब ये ये अब देखो फिर क्या है हमारा कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स कौन बनाता है? हमारा जो पेरीब्लेम होता है वो आपका कॉर्टेक्स बनाता है, यानी डी का हो जाएगा टू, और डी का टू मैच कराएंगे तो आपका आंसर तो आ गया, लेकिन वेरीफाई भी आप कर लो। ए का थ्री मैच होगा क्या? प्लूरोम जो है वेस्कुलर बंडल बनाता है, बिल्कुल सही बात है। ए का हमारा थ्री मैच हो रहा था, इससे भी हमारा आंसर आ जाता। बी का फोर मैच होगा, हिस्टोजन जो रहेगा precursor of tissue region, histogen tissue builder इसे बोलते हैं। तो ऐसे करके क्वेश्चन सॉल्व करना होता है। चलो अगले क्वेश्चन पे और स्ट्रेटेजी देखते हैं। देखो अब ये है मैचिंग टाइप का CUET 2024 का ही क्वेश्चन है। अगर आप MSc entrance के लिए तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, यही सारे क्वेश्चन आते हैं। और मैं आपको एक प्लान बताऊं तो देखो ना, 300 नंबरवा का पेपर आ रहा है, जिसमें से जानते हो अगर आप 200 प्लस लाओगे ना, आपका आराम से सिलेक्शन होगा, टॉप रैंक में आओगे। आप अगर 170 प्लस ला रहे हो तो आपको अपना डिजायर यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी मिल जाएगा, लेकिन 160 से कम मत लाना ना, नहीं तो फिर भैया पीछे रह जाओगे, ध्यान देना। तो देखो आप देखो डैम्पिंग ऑफ सीडलिंग, तो या ये सब नोट कर लेना, ठीक है, क्या कर लेना, नोट कर लेना, नो, नोट बनाना चाहिए कि डैम्पिंग ऑफ सीडलिंग जिससे होता है पाइथियम डेब्रानियम से होता है ना। तो ए का दूसरा मैच हो गया, तो ए का पहला यहाँ पे दिया है डाउनी मिल्ड्यू ऑफ पी, ऑस्ट्रेलेगो से नहीं होता, ये आप कट कर दो। अब देखो डाउनी मिल्ड्यू दो चीज होता है, हमने आपको बहुत बताया है कि डाउनी मिल्ड्यू और पाउडरी मिल्ड्यू बताया है ना, याद आ रहा है कि नहीं कुछ। पाउडरी मिल्ड्यू इरिसिफी से होता है और डाउनी मिल्ड्यू किससे होता है, परनोस्पोरा से होता है। तो अब देख लो डाउनी मिल्ड्यू जो है परनोस्पोरा से, तो डाउनी मिल्ड्यू परनोस्पोरा पीसी यानी बी का फोर मैच हो जाएगा। अब बी का फोर खोजो कहाँ का है, देखो यहाँ पे नहीं, तो आप ना एलिमिनेशन मेथड लगाते चलो कि ये ऑप्शन नहीं होगा। तो बी का फोर देखो आप, लूज स्मट, हमने आपको देखो लूज स्मट और कवर्ड स्मट भी बता रखा है ना कि लूज स्मट न्यूडा से होता है, कवर्ड स्मट होरडई से होता है, ऑस्टिलोगो नूडा से लूज स्मट, ठीक है, और होरडई से कवर्ड स्मट। तो याद करना ये सब चीजें, भूलना नहीं। तो अब देखो फिर थोड़ा सा टाइम दो, कभी भी ना जल्दबाजी में काम मत किया करो। क्या क्या किया करो, जल्दबाजी में ना काम मत किया करो। दिख रहा है ना, तो देखो यहाँ पे हमने बताया आपको कि लूज स्मट जो होगा ये न्यूडा से होगा, तो सी का पहला मैच हो जाएगा, सी का पहला मैच होगा, देखो ये नहीं है, आंसर ये आ जाएगा। स्टेम गाल ऑफ कोरिएंडर हमने आपको बताया है प्रोटोमाइसिस से होता है, ठीक है। तो ऐसे करके अब देखो मैं आपको सीरियसली बताऊं, आप अगर 2025 में एग्जाम देने जा रहे हो कोई भी, ध्यान से मेरी बात सुनो, Botany का कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो, इन चारों ऑप्शन में से एक ना एक आएगा आपके एग्जाम में, तो आपका क्या जिम्मेदारी है, इसको नोट करना, इसको याद करना, समझ गए ना। हो सकता है कि सीयूईटी में यहाँ पे मैचिंग में आया, वहाँ पे डायरेक्ट पूछ ले, जाने। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है पीवाईक्यू के ऊपर। चलो आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी देखो मैचिंग टाइप का है। अब जैसे बहुत लोगों को ये नहीं क्वेश्चन आता है, क्या होता है बहुत लोग ना ये गलत करके आते हैं, लेकिन बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है भैया, देखो कैसे सॉल्व करना है। देखो अब आप यहाँ पे देखो ये स्वीट पी वाला ऑप्शन देखो, आपने लिंकेज के बारे में पढ़ा हुआ है जेनेटिक्स में, linkage crossing over Bateson Punnett Morgan वाला। अरे स्वीट पी लेथायरस ओडोरोटस जाने, उसमें होता है ना स्वीट पी, यानी कि क्या होता है, केसरी दाल, लेथायरस ओडोरेटस। सी का क्या हो जाएगा, दूसरा हो गया मैच। सी का जब दूसरा हमारा मैच होगा, देखो ये वाला ऑप्शन हमारा कट जाएगा, ये वाला हमारा ऑप्शन कट जाएगा। मान लो आपको ये भी नहीं पता है। अब देखो ग्रीन पी हरी मटर, ग्रीन पी माने हरा मटर, पनीर खाते हो ना हरा मटर, तो जानते हो ना कि इतना भी नहीं पता कि आपको हरा मटर क्या है, ग्रीन पी। तो ये हो जाएगा पाइजम सटाइवम, जिसके ऊपर मेंडल ने काम किया था।
ठीक है। तो ये ई का हो जाएगा चौथा मैच, और ए का हमारा देखो चौथा मैच हो गया, तो दोनों में चौथा चौथा है, ठीक है। अब देखो हमारा क्या है, पीजन पी, पीजन पी हमारा क्या बोलते हैं, पीजन पी बोलते हैं अरहर को, कैजनस कैजन को बोलते हैं, ये नोट कर लेना। डी का हमारा तीसरा मैच हो जाएगा। और हमारा चिक पी जो होता है वो चना होता है, चिक पी यानी कि चना, बी का पहला मैच हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा ये वाला। तो देखो आप ना देखो पढ़ाई कर रहे हो तो आपको लिखना चाहिए भैया पीजन पी माने अरहर, कैजनस कैजन, चिक पी माने कि भैया सिसर एरिटिनम चना। चना में कौन सा स्क्लेराइड होता है बताना, कमेंट सेक्शन में बताना कि जो दालें होते हैं, एनाटॉमी पढ़ाया हूँ ना आपको, आप पढ़े भी हो, तो आप ये बताओ कि चना में कौन सा स्क्लेराइड होता है। हाँ फाइबर का ही मॉडिफिकेशन है, ठीक है। आगे चलिए चलते हैं। सो, अगला देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, इन्वायरमेंटल इशू से क्वेश्चन है, और इसको भी बहुत लोग क्या कर देते हैं, गलत कर देते हैं। मैं आंसर नहीं बता रहा हूं, मैं सॉल्व करने का तरीका बता रहा हूं कि देखो तरीका कैसे होनी चाहिए, आप गलती कैसे कम कर सकते हो वो मैं बता रहा हूं। देखो ध्यान से देखो, अब आप देखो यहाँ से ऐसे देख के ना ऐसा लग रहा है कि क्या करे, तो देखो ग्लोबल वार्मिंग यहाँ पे दिया गया है ना, माने कि इन्वायरमेंटल टेम्परेचर बढ़ जाना, तो आ, आपका मेथेन हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब फ्लोरोक्लोरोकार्बन होता है। तो देखो डी का हमारा चौथा मैच होगा एच एफ सी, ये जो होगा ग्लोबल वार्मिंग कराएगा। तो डी का चौथा मैच हो गया, तो डी का एक बार देखो डी का तीसरा मैच होगा क्या, ग्लोबल वार्मिंग यानी कि फ्लोराइड पॉल्यूशन से रिलेटेड है, नहीं है ना, तो डी का तीसरा नहीं है। डी का दूसरा देख लो, ग्लोबल वार्मिंग होगा तो एसिड रेन होगा क्या, नहीं होगा ना, नहीं। अब देखो फिश ग्रेव यार्ड, आप थोड़ा सा इसको पढ़ो कि मछलियां कब मर जाती हैं, कोहरा ज्यादा पड़ता है तब मर जाती हैं, स्मॉग से लेना देना है नहीं है, फ्लोराइड पॉल्यूशन से कह सकते हैं, लेकिन एसिड रेन होगा जब हमारा, तब एसिड रेन की वजह से मर जाएंगी। तो सी का हमारा मैच हो जाएगा दूसरा भैया, और सी का देखो दूसरा मैच कराओगे हमारा आंसर आ जाएगा हमारे सामने, समझे। फिर देखो ए का पहला मैच हो जाएगा, अस्थमा किससे होगा, अरे भैया अस्थमा मतलब एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, यानी कि भैया हवा में, हवा में मिक्स होने की वजह से हवा में टॉक्सिसिटी, स्मॉग हवा से रिलेटेड है तो अस्थमा और स्मॉग देख सकते हो ये भी मैच हो जाएगा। प्लस हमारा लीफ टिप बर्न डिजीज होता है फ्लोराइड की वजह से, तो ये आप याद कर लेना कि फ्लोराइड पोल्यूशन की वजह से लीफ टिप बर्न हो जाता है प्लांट का, जाने ऐसे करके। अब चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि प्लांट का टाइप है कि किस तरीके का प्लांट कहाँ पे होता है जर्मिनेट, जाने, तो ये भी आपको याद करना पड़ेगा। कैसे करोगे देखो, अब बहुत सिंपल सिंपल है। आ, अगर आप एक इसमें से जानते हो, कोई भी एक, कोई भी पहले देखो ना, मान लो आपको नहीं आ रहा है तो आप ऑप्शन देखो, ऐसे ऑप्शन देख के मिलाओ, देखो ऐसे भी करना चाहिए। ए का पहला हो सकता है कि आक्जेलोफाइट जो होते हैं वेस्ट लैंड में, तो वेस्ट लैंड में तो नहीं होता है आक्जेलोफाइट ना।
पहला नहीं होगा तो ये नहीं होगा, ये होगा नहीं। अब ए का तीसरा है तो आप देखो ऑक्जेलोफाइट कहाँ होता है, एसिडिक सॉइल में होता है, ये मैच हो गया हमारा ना। फिर देखो हेलोफाइट क्या होता है, हेलोफाइट जो होता है वो मार्सी एरिया में ग्रो करता है, आपने निमेटोफोर वाले प्लांट के बारे में सुना होगा। तो बी का दूसरा और आपका आंसर मिल गया। देखो अभी ये सेमोफाइट सैंडी सॉइल में भी मिलता है, ये चेर्सोफाइट जो होता है वेस्ट लैंड में ग्रो होता है। तो सिंपल सिंपल है। अगला है देखो अब कि भैया कौन सा हार्मोन है, उसका केमिकल नेचर क्या होता है। हाँ, सीयूईटी 2024 के ही सारे Botany के क्वेश्चन हैं, और मैं बताऊं तो ये क्वेश्चन आप गलत, ये क्वेश्चन स्कोरिंग होते हैं, गलत नहीं करोगे तो आपका बढ़िया रहेगा, जाने। अब देखो यही ये क्वेश्चन है, इसमें से मान लो आप जैसे टर्पीन नेचर का कौन है, जैसे ये सब देखो ना याद करना पड़ेगा। आपने जैसे कॉपी पेन उठाओ, यहाँ पे ऑक्सीजन ऐसे लिख के ना, ऑक्सीजन जो होता है आप लिखो कि भैया ऑक्सीजन जो होता है हमारा डाई, डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड होता है, ठीक है, यानी कि ये, ये ट्रिप्टोफैन से बनता है। ऐसे नोट करो, ऑक्सीजन जो होता है उसका डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड होता है, टू फोर डी, ऑक्सीजन हमारा टू फोर डी है, ए का थ्री मैच हो गया। फिर साइटोकाइनिन जो है फरफ्यूली सिक्स फरफ्यूलिन अमीनोप्यूरिन होता है, तो बी का चौथा मैच हो गया, तो ए का थ्री बी का चौथा, यानी कि हमारा देखो आंसर भी आ गया। आप ना ऐसे नोट बनाओ भैया, सही बता रहा हूँ। देखो स्ट्रेटेजी ये रखो ना, इधर मेरी बात सुनो पहले, इधर मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, मेरी क्या स्ट्रेटेजी रहेगी आपकी, बिल्कुल परेशान ना हो, पहली बात सुनो मेरी बात, बिल्कुल परेशान ना हो। आप उठाओ पेपर, किसका पेपर, 2024 के और 2023 के, या पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जाने कोई भी तैयारी एग्जाम की कर रहे हो आप, जैसे MSc entrance की तैयारी कर रहे हो Botany का, जूलॉजी का या लाइफ साइंस का, भैया एक्स्ट्रा एफर्ट डालो, आप पेपर उठाओ सीपीटी का, डिब्रूगढ़ का, काटन का, ठीक है, और जो भी है राजस्थान, इलाहाबाद, जो भी अवेलेबल हो पाए, आप क्वेश्चन सॉल्व करो। और कभी भी एक्यूरेसी रेट हंड्रेड मत रखो कि आपको सब कुछ आना चाहिए, सब कुछ मत चक्कर में पड़ो। पाँच छः क्वेश्चन है, टफ टफ है, नहीं आएंगे तो उनको परेशान होना नहीं है। पहले देखो मैं हमेशा कहता हूँ भैया, हमेशा अपने आप को ना बहुत हाई लेवल पे मत लेके जाओ। अगर जैसे ये सामने वाला क्वेश्चन देख रहे हो ना, अगर ये आ रहा है तो ठीक है हाई लेवल, ये नहीं आ रहा है तो पहले इसको तैयार करो, जाने इसको तैयार करोगे ज़्यादा सही रहेगा। अब देखो आर्जिन लिखो सामने, साइटोकाइनिन लिखो, एथिलीन लिखो, जिब्रेलिन लिखो, ये जो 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 प्रिकर्सर है, जो जो कंपाउंड है लिख लो, काम हो गया। जैसे एथिलीन जो होता है भैया, एथिलीन आपका होता है टू क्लोरोएथिल फास्फोनिक एसिड जो होता है, ठीक है, इथेफोन के बारे में आपने सुना होगा, आर्टिफिशियल, जाने।
पढ़ाई बहुत ज़्यादा नहीं करनी है आपको, आपको स्मार्टली करोगे ना तो कोई रोकेगा नहीं कभी, स्मार्ट तरीके से थोड़ा सा, नहीं तो हार्ड वर्क तो सब लोग करते हैं, मैक्सिमम लोग। चलो आओ आगे क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन देखो। अब आपने रॉन्कियर लाइफ फॉर्म के बारे में अगर पढ़ा है तो आप ये क्वेश्चन कर सकते हो। रॉन्कियर लाइफ फॉर्म, इन्होंने प्लांट को पेरिनेटिंग आर्गन के आधार पे पांच भागों में बांटा था, पांच भागों में। अब देखो थीरोफाइट है, थीरोफाइट ऐसे प्लांट होते हैं जो एडवर्स कंडीशन को सीड के फॉर्म में गुजारते हैं। बस देखो यहाँ पे सीड है, यहाँ ए का तीसरा मैच हो गया भैया, और ए का तीसरा मैच हुआ यानी कि सी और डी गया, ऑडियंस आपका प-, पचास फिफ्टी फिफ्टी हो गया, ठीक है। अब फिर देखो फिफ्टी फिफ्टी को हंड्रेड परसेंट कैसे किया जाए। अब जियोफाइट होता है, क्रिप्टोफाइट इसे बोलते हैं, जो सॉइल के नीचे रहता है, एकदम सॉइल के नीचे। अब देखो सॉइल अंडरग्राउंड होता है, सॉइल के नीचे है तो अंडरग्राउंड राइजोम बल्ब कॉर्म के रूप में रहेगा, तो ये बी का चौथा मैच हो जाएगा, और बी का जैसे ही चौथा मैच हुआ आपका आंसर आ गया। तरीका देखो, अब देखो जैसे पढ़ाई करने के देखो, अब आप देखो एक्स्ट्रा एफर्ट देके ना क्या कर सकते हो, राइजोम क्या होता है, बल्ब क्या होता है, कॉर्म क्या होता है। मैं आपको इस वीडियो में क्वेश्चन नहीं सॉल्व करा हूँ, ऑलरेडी मैंने ये पेपर सॉल्व कराया है। मैं आपको बता रहा हूँ कि आप अपने तैयारी को पुख्ता कैसे कर सकते हैं, ठीक है, सिलेक्शन को श्योर कैसे करवा सकते हैं, जाने जहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, कम कम पढ़ना है, ठीक है। राइजोम बल्ब कार्म पढ़ लो। अब देखो, अब देखो ये है फिनरोफाइट। फिनरोफाइट जो देखते हैं आप, आम महुआ ऐसा सब देखते हो वो है। तो bud are located above ground shoot at least पच्चीस, तो तीस, तो डी का तीसरा, डी का दूसरा मैच हो जाएगा, तो डी का दूसरा तो है ही, सी का भैया पहला मैच हो जाएगा, सिंपल क्वेश्चन। अब देखो ये है भैया Batrachospermum is a red algae, जिसका कैरेक्टरिस्टिक पूछा है और आपका पूछा है कि भैया क्या होगा। देखो ये चूज द करेक्ट और इनकरेक्ट, यहाँ पे ध्यान रखो, यहाँ पे करेक्ट दिया है ना तो करेक्ट चूज करो, ये मेन चीज है। बट्राकोस्पर्मम के बारे में आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट। फ्रेश वाटर होता है, बिल्कुल सही है, ए होता है तो ये होगा नहीं। देखो अब स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है। Sexual reproduction is advance oogamous type, सही है भाई। अगर यहाँ पे ओनली लिख देता तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता। उगैमस टाइप का है तो बी भी है, यानी कि ये भी गया। कंट्रेंसिया स्टेज इज फाउंड, बिल्कुल सही बात है भैया, कंट्रेंसिया स्टेज भी होता है। मोनोस्पोर बनता है, बिल्कुल सही बात है, यानी ये आंसर हो गया भैया। बट्राकोस्पर्मम एक ऐसा रेड एल्गी है जो रेड कलर का नहीं होता, ब्लूइश ग्रीन होता है, और most of the red algae जो होता है समुंदर के अंदर पाई जाती हैं खारे पानी में, लेकिन ये फ्रेश वाटर में पाया जाता है। तो ऐसे करके कंट्रेंसिया स्टेज भी आप कर लिए, आपसे पूछता है एग्जाम में, जैसे मान लो अगले साल सीयूईटी के अंदर आया कि कंट्रेंसिया स्टेज कहाँ पाया जाता है, अगर आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर दें, नोट बनाते तो पता रहता कि कंट्रेंसिया स्टेज बट्राकोस्पर्मम। जब स्टेज की बात ही हो रही है तो एक होता है कि भैया गांगोसाइरा स्टेज, गांगोसाइरा स्टेज कहाँ पे होता है? तो वो वाउशेरिया के अंदर होता है। एक प्लेकिया स्टेज होता है, कहाँ पे होता है? तो वो वालवाक्स के अंदर होता है। एक पालमेल्ला स्टेज पूछता है। तो पढ़ाई इस तरीके से करो, ठीक है भाई। आर यू समझिंग माई बतिया आर नॉट? सम, मतलब मेरी बातें समझ में आ रही है? सर मैं एसएसबी की तैयारी कर रही हूँ, तब भी वो यही स्ट्रेटेजी काम करेगा। चलो आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन देखो है नाइट्रोजन का, मतलब नाइट्रोजन कहाँ कहाँ, नाइट्रोजन इज द एलिमेंट, अब कहाँ कहाँ नाइट्रोजन रहता है ये आपको choose the most appropriate answer from the given below. अब देखो नाइट्रोजन अमीनो एसिड में रहता है, बिल्कुल सही बात है भैया, अमीन ग्रुप है तो रहेगा, यानी ए तो रहेगा। अब देखो आप ये दोनों कट गया भैया, आपके पास 50-50 का रेशियो आ गया, मतलब 50-50 का आ गया। अब देखो दोनों में बी है कॉमन, तो बी तो होगा, सर्टेन हार्मोन में भी रहता है, बिल्कुल सही बात है, आल रहता तो गड़बड़ी हो सकता था। अब को फैक्टर ऑफ मेनी एंजाइम, भैया को फैक्टर अगर होता है, अगर होता है तो ए हो जाएगा, नहीं होता है तो ये हो जाएगा। अब देखो को फैक्टर की तरह नाइट्रोजन नहीं काम करता है भैया, ठीक है, को फैक्टर की तरह निकिल हो गया। जो माइक्रो न्यूट्रिएंट, आपको हमने माइक्रो न्यूट्रिएंट के बारे में पढ़ाया है, माइक्रो न्यूट्रिएंट रहते हैं ना, ये को फैक्टर की तरह काम करते हैं। माइक्रो न्यूट्रिएंट कौन कौन है? मन, मन क्यों मोरा जाने फिर कल बाहर निकले। ये जब कोरोना आया था ना, मैंने ट्रिक बनाया था, मन क्यों मोरा जाने फिर कल बाहर निकले, माइक्रो न्यूट्रिएंट, तो ये सब कोफैक्टर की तरह काम करते हैं। और जो माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं, कहो ना प्यार से क्यों मांगू कार, मेरी शादी होने वाली है ना, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ भैया हमको कार वार नहीं चाहिए, हमको तो हम अपने साइकिल पे ही खुश हैं, कहीं आना जाना ही नहीं है भाई, है कि नहीं। अच्छा इधर हो गया, देखो अब दिख रहा है। हम्म, तो यही सारा चीज मैं आपको बता रहा हूँ कि हर, देखो आप अगर रटंत विद्या पे जाते हैं, रटते हैं, दुनिया भर का पढ़ते हैं, तो भैया आप ये जो चेहरे का स्माइल है गायब रहेगा, आप टेंशन में रहोगे। बहुत ज़्यादा नहीं है भाई। देखो हम ज़िंदगी में, आप खुद सोचो 20-22 साल, 25 साल, 30 साल के हो गए हैं और पूरी ज़िंदगी पढ़ाई पढ़ाई, सेमेस्टर के मार्क लाना है, टॉप करना है, इतना नहीं यार। It is a part of life, not the whole part of life. मतलब जो पढ़ाई लिखाई हर चीज़ है, अगर आप इसको गेम की तरह समझो ना, और लोग जो पढ़ाई करते हैं ये होता है कि बहुत एकदम सीरियस है कि हमारा सिलेक्शन तो होना ही होना है, हम तैयारी करेंगे जीत की। भैया देखो मानता हूँ MSc entrance entrance जैसे आप सब हैं तो सिलेक्शन वहाँ तो होना तय है, यहाँ नहीं तो वहाँ हो जाएगा। लेकिन बहुत लोग होते हैं जो जॉब वॉब की तैयारी करते हैं, है सीट का नंबर तीस बत्तीस और तैयारी करने के लिए तीन चार हज़ार लोग दे रहे हैं, तो वहाँ पे भैया सिलेक्शन का कम चांस होता है। तो मैं कहता हूँ भैया लोग ये तो प्लानिंग कर लेते हैं कि यार सिलेक्शन हो गया, हमारा रिजल्ट आ गया, पूरे गांव में मिठाई बांटेंगे, स्टेटस लगाएंगे, घर वाले कितना खुश होंगे। लेकिन इन सब की तैयारी के साथ साथ आप सोचो कि नहीं होगा तो क्या, ठीक है, नहीं होने के बारे में कोई सोचता ही नहीं। लेकिन रियलिटी देखे तो जितने भी लोग तैयारी करते हैं ना, सबका नहीं होता है। जो कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हैं, जो करते हैं होता है, लेकिन बहुत लोग बस खुली आंखों से सपने देखते हैं, यानी वही मैं कह रहा हूँ यार कि ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। वैसे भी गवर्नमेंट वैकेंसी नहीं देती है ये सब करके, तो भैया पढ़ाई लिखाई is a part of life, not the whole life, जाने। सर आप गलत बोल रहे हैं, हाँ ठीक है, अगर मेरी बातें आपको गलत लगती हैं तो लगे गलत। देखो मेरा सिद्धांत तो भैया यही है, अगर आपको समझना है तो समझो, प्रेशर लेके कोई काम करोगे, टेंशन लेके तो नहीं होगा, अगर इंजॉय करके अच्छे से करोगे समझने के लिए तो होगा। अब मैं ही वीडियो बना रहा हूँ, मैं चाहता तो तुरंत चला जाता, है कि नहीं, लेकिन मैं बना रहा हूँ, मुझे अच्छा लगता है। अगर आप अपने काम को पसंद करेंगे तो बोरिंग लगेगा ही नहीं, जाने। पसंद करो चीज़ों को, पास करने के लिए नहीं कि सेमेस्टर का एग्जाम आ रहा है सर जी हमको इकोलॉजिया पढ़ा दीजिए हम सेमेस्टर में पास कर जाएंगे। अगर सीखने के लिए पढ़ोगे ना, मैं ये नहीं कहता कि आपको बहुत तीस मार खान बन जाना है, सब कुछ आना है, ठीक है। अरे भैया कोई हंड्रेड परसेंट परफेक्ट होता ही नहीं, तो आप सब कुछ सीख सकते ही नहीं। तो जितना आता है उतने को अच्छे तरीके से करो और खुश रहो, ठीक है, सेटिस्फाइड रहो और खुद को वक्त दो और खुद को बताओ, अपने दिल को, अपने मन को, अपने अंतरात्मा को बताओ कि अरे अभी तो हमारे पास वक्त है ना, हम सीख लेंगे। क्या सर हमारा एग्जाम होने वाला है, हम कैसे निकालेंगे? पढ़ाई करो उसके लिए, जाने। और एग्जाम तभी निकलेगा जो मैं सब बता रहा हूँ ना। अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं ना, ये सब जो बता रहा हूँ इसका अस्सी परसेंट चीज़ें आपको पता है पहले से, तब अगर आप बीस पच्चीस परसेंट पे लटके हुए तो भैया फिर डिमोटिवेट नहीं करूँगा आपको। चलो आगे चलते हैं, चलो <coughs> हमारे लिए दुआ करो भाई तबीयत सही हो जाए हमारा जल्दी से, फिर चलो आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे अगला क्वेश्चन है पक्सीनिया ग्रामिनिस टीटीसी का स्पोर देना है कि कौन कौन स्पोर है भैया, तो इसे हम बोलते हैं माक्रोसाइक्लिक रस्ट। क्या बोलते हैं? माक्रोसाइक्लिक बोलते हैं। और इतना सिंपल क्वेश्चन है कि यहाँ पे सारे स्पोर होते हैं, पाइसिनियो स्पोर होता है, एसियो स्पोर होता है, यूरेडियो होता है, टेल्यूटो होता है, बेसिडियो होता है। तो भैया A B C D E all होता है। अब आपका काम क्या है, देखो बीइंग अ स्टूडेंट आपको पक्षी, बहुत लोग होते हैं सर फंजैया के कौन कौन लाइफ साइकिल पढ़े के बाद, मतलब सारा लाइफ साइकिल भैया पक्सीनिया पढ़ लो बढ़िया से कि कैसे कैसे जो बेसिडियोस्पोर होता है वो कैसे आता है, कैसे वो इन्फेक्ट करता है आपके बारबेरी को, फिर बारबेरी पे कैसे आपका एसीएल कब बनता है, वहाँ से एसीओस्पोर रिलीज होके कैसे गेहूं को इफेक्ट करता है, फिर गेहूं पे जब एसीओस्पोर इन्फेक्ट करता है तो वहाँ पे समर स्पोर, यूरोडोस्पोर कैसे बनते हैं, फिर वो कैसे री इन्फेक्ट कराते हैं गेहूं के अंदर, फिर वो कैसे बदल जाते हैं आपके आ, किसमें, हाँ टेलियोटोस्पोर में, फिर टेलियोटोस्पोर पे आपका कैसे बनता है आपका बेसिडियल कप स्ट्रक्चर बेसिडिया वाला, फिर वहाँ पे बेसिडियोस्पोर कैसे बनते हैं, तो ये सारा। फिर भैया देखो black stem rust Puccinia graminis tritici से होता है, ये याद रखो। ब्राउन रस्ट याद रखो रिकंगडेटा से, येलो स्ट्राइप रस्ट याद करो पक्सीनिया स्टीफॉर्मिस से। इतना ही चीज़ है, जाने। हाँ, जो मैं अब चीज़ें बताता हूँ देखो एग्जाम ओरिएंटेड पॉइंट है, अगर आप मेरे बातों से, मेरे बताई हुई चीज़ों से कनेक्ट कर पाते हैं, इतना आपको आता है तो you are on the right track. सत्तर परसेंट ही मान के चलो अगर इतना आता है तो। जाने जाने कि नहीं जाने? चलो आगे चलते हैं। सो, अगला क्वेश्चन हम अगर देखें तो अब देखो possible source of contamination of the nutrient medium in a plant tissue culture are. देखो मेन दिक्कत क्या है मैं आपको बताऊं, जैसे ये क्वेश्चन है ना, बहुत सारे स्टूडेंट देख के कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि वो बीएससी से आते हैं, इंग्लिश उंग्लिश थोड़ा सा ना बहुत लोगों का वीक होता है, तो वो क्वेश्चन का असली मतलब ही नहीं समझ पाते हैं। सिंपली बताऊं तो वो इंग्लिश पढ़ते हैं एक बार हिंदी पढ़ते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि एग्जाम में ना मेंटल प्रेशर बहुत होता है और वहाँ पे दिमाग थोड़ा सही से काम नहीं करता है, जाने। तो दिमाग को अच्छे तरीके से काम पे लगा के जाइएगा। इस क्वेश्चन का मतलब है कि जब आप भैया क्या कर रहे हो, प्लांट टिश्यू कल्चर कर रहे हो, तो वहाँ पे कंटामिनेशन यानी कि इन्फेक्शन कैसे जा सकता है, या तो मीडिया मीडियम इन्फेक्ट मीडियम जो बनाए हैं आपने वो ही खराब हो, या तो कल्चर वेसल में इन्फेक्शन हो, एक्सप्लांट जो है आप जो रूट टू ले रहे हैं ये सब, तो यहाँ पे ऑल ऑफ द एबव होगा जो ये चीज़ें हैं। तो बहुत जानते हो, एक मैं बात बताऊं, फाइनल बोनस वाला पॉइंट बता रहा हूं, ध्यान से सुनो। किसी एग्जाम के लिए आप ना कोई भी एग्जाम देने जाओ, सौ क्वेश्चन का एग्जाम देने जा रहे हो ना, तो सौ क्वेश्चन वाले एग्जाम में दस क्वेश्चन तो ऐसे आ रहे हैं जो आपका नॉलेज तो बिल्कुल चेक ही नहीं करता, मतलब किताबी वाला नॉलेज, आपका इंफॉर्मेशन वाला नॉलेज चेक ही नहीं करता। ये दस क्वेश्चन होता है जो आपका कॉमन सेंस, आपकी समझदारी को चेक करता है। अगर आप उस क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं तो क्वेश्चन के अंदर ही आंसर छुपा हुआ है, जैसा कि ये आप क्वेश्चन को समझे, उसको लिखें, मतलब टिक किए, तो वो आपकी समझदारी का प्रतीक होता है। समझ गए? तो बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। सीयूईटी के कुछ क्वेश्चन आपने देखे हैं, तो ऐसे ही देखो सॉल्व करना है। मैं हमेशा से रिकमेंड करता हूँ सभी को कि जस्ट आंसर टिक करने में मत जाओ कि आंसर देख लिया ऐसे करके, समझने की तरफ बढ़ो। चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आपको ठीक लगा होगा, और ठीक लगा हो या डिस्कशन तो आप लाइक कर देना वीडियो को, प्लस हमारा न्यू ऐप भी डाउनलोड कर लेना, हाँ कमेंट भी कर देना। ओके।